बुड मॉर्निंग स्टूडेंट, बुड मॉर्निंग मैसेल्फ कैलाज चोटिया, मेरा नाम कैलाज चोटिया है जैसा कि बच्चो आप मेरे से प्रिशित और जो रगुना स्कूल जो रत्रंगड का सबसे बेश्ट स्कूल है, सबसे अच्छा स्कूल है, सबसे फेमस स्कूल है, उसकी ओर से आपको जो घर बैठे, ओनलाइन क्लासेज उपलब्द करवाई जा रही है, उन ओनलाइन क्लासेज में मैं कक्षा बारे में आपको हिश्ट्री या इतिहास का अध्य में वह रहा है हमारा जो पहला आध्याय है वहारत का व्य秩या कोन साै कलन की राश्तरख़नी श्यद रूप सेपिखासी करन थी तो कश्मीर के इतिया शकॉड इनरी अर्ट शाप्दिक आर्थ होता है राश्तरणजी यानि राजाओं की नदी इसमें पर्थम सताबदी से लेकर बार वी सताबदी तक के कश्मीरी राजाओं के इतियास के बारे में बताया गया है कश्मीर का इतियास से वो बताया गया है अन्य मैत् difपून गृंटूं में आचारि ए चाणक के या कोटिले के अर्थसास्तर साथ को टिल्य के शो अर्थि सार्टेश से है उससे हम म counselor मैं राज प्रबंदन कैसा हूँ अर्थ व्यवस्ता कैसी ती करue प्रणाली कैसी विवस्ता कैसी ऐसी समाज में वर्ग विवसिता कैżenia तो उस समय लोगों का धार्मिक जीवन कैसा था लोगों के धरम में जो भारत में कौन-कौन से धरम थे उनका प्रचलन था हिंदू थे बोध थे जैन थे वो उसकी हमी विस्तरित जानकारी मिलती है कोटिल्य ने इतियास के अंतरगत कोटिल्य ने अपने ग्रंथ अर्थ सास्तर में अपने इतियास के अंतरगत पुरान इतिवरत आख्यान उधारन धरम सास्तर और अर्थ सास्तर को शामिल किया है तो कोटिल्य के इतिहास के अंतरगत पुरान भी सामिल है इतिवरत भी है आख्यान भी है वुधारन भी है धर्म सास्तर भी है और अर्थ सास्तर को भी शामिल किया गया है तो कोटिल्य का अर्थ सास्तर है उस अर्थ सास्तर से हमी तत कालिंग मोरे कालिंग राज प्रबंदन उसकी अर्थ व्यवस्ता सामाजिक जीवन धार्मिक जीवन की जानकारी मिलती है, कोटिल्य ने इतिहास की अर्दरकट उसने पुरानों इतिवृत को अक्यान को उधारनों को धरम साच्तिर को सामिल किया है। कर्पлавली रादरती व्यवस्ता मित्र देसरों के समन्द शद्रुदेशों के परतिन निती शामदाम दंड बेद की निती आनुविक्ष की त्रई वार्ता दंड निती का इसमें समुचित है वो वनिन किया गया है इन गरंतों के अलावा उस काल में पाचीन काल में जीवन चरित्र से सम्मंदित भी गरंत उपलग्द होती है इन में बाणबट का हर्स रीतर इड़ेन कि अलावान बट का का दंबरी भी है जिसमें हमें ततकाली हर्स के समय सामाजिक धार्मिक राज़निती शांस कृती इस इस्तिती बहुत रहँं अंगिकार करने और निए virus के प्रचार वागपती राज का वागपती का गरूड वहू, विलहन का विक्रमा का देव चरित्र, पदम गुप्त का नव सह सांक, वल्लाल का भोज चरित्र और जयानक का पर्थ्वी राज विजय इसमें शामिल है। अब हम विशुद शाहितिक गरंथ के बारे में पड़ेंगे। विशुद शाहितिक गरंथ जिसमें उस काल में, प्राचीन काल में अनेक नाटक, संस्कृत में नाटक, व्याकरण गरंथ है। अजरे मिलती हैं इसमें पानेनी का अश्ताधाइड, मेत्वरण गरंथ हैं, पानेनी का अश्ताधाइड, पातनजली का महा भास्षे। पातंजली का महाभास्चे इसने हमें महाभास्चे और योग सुत्रम को अधार मानकर स्वामी रामदेव जी ने योग सास्त्र है वो योगी विडियों को बताया है तो पातंजली का महाभास्चे और योग सुत्रम पातंजली थे वह पुष्यमित्रशुंग के पुरोहित थी गारगी सहिता कालिदास ने भी कई नाटक लिखे थे कालिदास का रगवंस मेग दूत कुमार संभव रितु संघारम मालवी का अगनी मित्रम मालवी का अगनी मित्रम में मालवी का और पुष्यमित्र सुंग के पुत्र अगनी मित्र के बीच जो प्रेम कथा है उसका वनन मिल इसके अलाव विसाखदत का मुद्रा राप्चस यह भी बहुत मेहत्पून दरंत है शुद्रक का मुर्च कटिकम यह भी मेहत्पून है विज्ञानेश्यों की मिताक्षरा और कामदत का निती सार एतियासिक दिष्टी से मेहत्पून है कथा साहित्य में विश्णु सर्मा का कान्चस्तंत्र की कानिया बहुत ही प्रसीद माने जाती है छाले यों Фnesों के माध्यम से हमें विभिन प्रकार की धार्मिक नेतिक सामाजिक शिक्षय वो दी गई है तो विश्णु सर्मा का पंच्तंत्र गुडान्य का व्रहत कथा चेमेंद्र की व्रहत कथा मंजरी सौमदेव का कथा सरित सागर अमर्शिंग का अमर्कोस यह बहुत महते पून अधिप्रमुक्ष गरंत इस से हमें था कि ततकालिन समाज की जानकारी मिलती है यह घ्रंद एत्यासिक दिश्णी से भी मैट्रपून रही है इसके अत्रिक्त प्राचीन कान में शेत्रे साहित्य की भी रचना की गई थी शेत्रे साहित्य भी विश्णु मात्रा में लिखा पृष्प सब्सकर्ण का या था था था। सो प्राचीन थे यह प्राचीन संस्कृत्य जब मिलतो खोनती संक्रत के तो प्राचीन तमिशत्य सन्गम जए ते संगन सद्क्रति प्राचीन थे यह तमिल साहित्य उसे हम संगम साहित्य के नाम से जानते हैं तो संगम साहित्य क्या है संगम साहित्य जो प्राचीन तमिल साहित्य है उसे हम संगम साहित्य कहते हैं इस साहित्य के रचेता या प्रेनेता अगस्त रिशी थे अगस्त रिशी जेने बगवान शिव का पुत्र भी मा दुर्जटि द्वारा की उपवध्यों की जानकारी देता है तो टमिल सहित्यू पराचेन तमिल सहित्यें वह संगं सहित्य कहलाता है इसके प्रणेता अगस्त रिशी थे जिने भगवान शिव का अवतार या उनका औरस पुत्र भी माना जाता है उन्हें आवतारित पुरुष का जाता है अगस्त रिशी ने प्राचीन तमिल भासा की रचना की थी इसके अत्रिक्त जो तेलगू भासा थी उसमें धुजटी द् जो विजयनगर के महांतम सा सकते कृष्ण देव राय उनकी विजियों उनकी स्थामाजक धार्में के राजवतिक स्थिती के बारे में जानकारी मिलती है राजस्तानी भासाम पर्चों के गन्तों में चंद्र बर्दाई का प्रत्वी राज रासू बहत में पुन हैं चंद बर्दाई का प्रत्वी राज रासू पडबं आब का कानदे प्रबंध बिठु सूजा का राल जेतशी रोचंद और ये बहत में पुन है सूरय मल मिश्रन का वंस भास कर शूर南 मिश्रन का वंस भास कर और को में दिए नेर्शी का नेर्शी की ख्यात यह भी बहत छंदबरदाई का पर्थय राज-राजों सूर्यमलमिश्यन का वंस भासकर मुहनोत्र नेनशी का नेनशी की ख्यात और बांकीदास की ख्यात प्रमुक है तो हमने यहां पर प्राचीन तमिल साहिति के बारे में पढ़ा जिसको हम संगम साहिति कहते हैं इसके प्रणेता अगस्त रिशी माने जाते हैं दुरजटी देर दुरजटी द्वारा तेलगु भासा में कृष्ण देव राय विज्यून विजय नगर के राजा कृष्ण जावी राज दर बारी थे इसके अलावा सुर्य अमल मिष्ण का वंस्भासकर नोत नेंशिय नेंशिरी ख्याद तो नेंशिका नेंशिकी ख्याद और बंकीदास की ख्याद वो प्रमुख है अब हम विदेशी दियुरण के बारे में पढ़ेंगे प्राचीन काल में आपको पता है सांस्कृतिक धार्मिक साहितिक आर्थिक गतिविद्यों का केंदर रहा पर्तम सताब्दी या प्राचीन काल में चट्टी सताब्दी इसापुरु से लेकर करेब नो सो इस्वी तक भारत है वो अर्थ व्यवस्ता का केंदर रहा बाद में 15-16 सताब्दी तक है व भारत है व वो व्या-पार्यक दिश्टी से आर्थिक दिश्टी से धन संपन रहाथ था हमारी वो अर्थरिक स्थे वस्ताइवल हो अंग्रे जों के आनने के बाद wha-da-प०्स का घ्रम्यक आर्थिक गतिविद्यों का केंदर रहा था भारत के व्यापारिक साहिज़ वह शर्फिया टिबथ जापन मalleyशिया इसके लावा मंगोलिय इसलिए लेश की बहुत कुछ लिखाई भ्लत के समय प्रयावत व विवरण यकिन इस लिए हुए हम्हें साफ़ान निस 먼저 रवह को art प्रवावी थे उन्होंने भारत के बारे में प्रियाप्त वीवरन दिया लेकिन ऐसी वीवरन को पढ़ते समय हमें सावधारनी पूरुक अध्यन करना चाहिए क्योंकि इसमें अतिरेक या अतिसे वर्णन भी मिलता है अब हम युनानी साहित्ती के बारे में पढ़ेंगे यु हेरोडोटस जीने इत्यास का जनक भी कहा जाता है दा फादर अप्ड़ हिस्ट्री हेरोडोटस दा फादर अप्ड़ आप्ड़ हिस्ट्री निर्याकस अरिश्ट अबुलस अनिक्रिटस स्ट्रेबो एरियन स्काई लैक्स परमुख है लेकिन सबसे अधिक मैटपून था लेकिन सरवाधिक मैटपून जो लेख था वो चंद्रगुप्त मोरे के दरवार में आने वाला युनानी राजदूत मेगस्तनीस था जिसने चंद्रगुप्त के दरवार में जैते वे एक अपने ग्रंथ लिखा जिसका नाम था इंडिका ये युनानी बासा में लिखी गई थी और जिसे भारती बासा में जिसका अनुवांद किया गया था तो इस पुस्तक सेम सब्सक्राइब करनाली धर्म नीति यान सामराजी की विवस्ता गुप्तचर विवस्ता आनविक्ष कीतरही वार्ता दंड नीति दंड शिदांत दंडात्मक विवस्ता इसके लावर न्याय पुर्णाली के बारे में जानकारी मिलती है तो युनानी विवर्ण साहित में तॉलमी का भूगौली यह बोत फिरमस है तोलमी का गुगूल प्लीनी दा एल्डर का एलनर की नेचुरल हिस्ट्री एरिस्टोबुलस की हिस्ट्री ऑफ दा वोर इस्ट्रेबो का भुगोल आदी विशेश रूप से परिपलेस ऑफ दे इथरीन सीद में पुस्तक में बंदरगाव और व्यापार की बारे में जानकारी हमें मिलती है तो इनानी लेखते गोभी मेधवन ने तो इनानी लेखते गों में टेसितस, Herodotus, Miryakas, लेकर सबस्टेबुलस की बंदरगाव में आने वाला मेगस्ति इसने इंडिका नामत पुस्तक लिखी थी इंडिका से में मोरियकाली, तदकाली, मोरियकाली, चंदरगुत्त्यमोरी के प्रशिटि इनके बारे में विषित जानकारी मिलती है इसके अत्रिक्त हम चीनी व चीनी विवनके अबारे में पढ़े तो चीनी इतियास कारों में तीन इतियासकार प्रशिद रही है थायां हैंस एञ इंग्सान और इतσι फायियांदु गुप्त्य संड्दुम्रृट्त् जोने प्रकोर किंसान को यात्रियों का राजकुमार हेंक सान हर्श के समय अनbreaker न रशक किर्णिक मांवी नांच वुतन से बार्ड़ को से शेश्डन में था उसने शिक्षा ग्रेंड की हर्षमी करें तो हर्ष की वर्दन के राजजीय में चैसो गुंती से लेकर 645 तक बारत में रहा करीब 15 साल तक उसने पने कुस्तक के की जिसे हम यात्रियों का राजकुमार कहती है तो सी यू की कुस्तक में उसने बारत के समकाले नितियास धरम संस्कृति धर्ण पर्णाली व्यवस्ताकर पर्णाली के बारे में बताया है इत्षिंग साथिस्त आपदी के उत्रार्द में अन्तिम समय में साथ सो बैतर से लेकर 688 तक भारत में रहा उसने नालंदा विक्रम शीला विश्युद्याले के साथ साथ बारतिया धरम समाज का भ अभरताया था जबकि हेंग सान्थ हर्ष के समय था चैसो गुनति से लेकर 646 तक रहा उसने शीयों की नामें पुछ्तक में हमें ततकाली भारत की समकालीन भारत के इत्याज की जानकारी मिलती है इत्सिंग साथिस्ताब्दी के उत्राद भारताया था उसका समय चैसो बहुतर चे लेकर 689 तक रहा था उसने नालंदा विक्रम शिला वल भी आदि विश्य विद्याले के साथ बहारती है धरम समाज संस्कृत संस्कृत संस्कृती साहित्य परंपरा प्रितिरिवाज वन विवस्ता आदी का भी उसकी जानकारी मिलती है तो आज हमने युन किया है तो इनका आपको जहां-जहां मैंने मोस्ट अंडरलाइन क्राया जियां सी यू की जैसे इसके अत्रिक्ते चंद परदाई का पर्त्यु राज राज राश्व सूर्य मल विश्रन कावंस बासकर इसके अलावा संगम साहित्य को मैंने पैंसल से लिखा है इसको आपको इंडरलेंड के इसको समझना यह आपको हम वर्क है धन्यवाद